हलो और वेलकम वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ अनिरबन और मैं आज आप लोग के सामने एक कैंडल वेक्स रीडिंग लेके आया हूँ ओकल पे कैंडल वेक्स एक बहुत ही इंपोर्टन चीज होता है यहाँ पे हम लोग जान पाएंगे आपके पार्टनर क्या सोचते है हम लोग यहाँ पे आपके पार्टनर के एनरजी के साथ काम करेंगे तो आप अभी पॉजिटिव सोचना स्टार्ट कर दीजिए रिलेशन्शिप का जो भी ब्लॉकेजे से इसको भूल जाएए हम लोग प्रे करेंगे माकाली को और हम लोग कुछ न कुछ जरूर कुछ न कुछ सुराग हम लोगों को मिलेगा तो यह रहा होली वोटर और इसके साथ मैं कैंडल्स को ज़रा रहा हूँ कैंडल्स चल गया है सो अभी मैं पेंडूलम के साथ कैंडल्स को मदद करूंगा चार्ज होने में heal and energize, heal and energize, heal and energize candle, please, please, please speak the truth of the mind, okay, चलिए, यहाँ पर candles, informations दे रहे हैं, आपके partner आपके बारे में सोच रहे हैं अभी, sexually, physically, emotionally, वो आपके पास आना चाते हैं, बट बहुत guilt लेके बैठे हैं, आप दोनों के बीच में connection काफी अच्छे है, बट काम के बज़ी से वो बात नहीं कर पाए, आपके person आपके बारे में सोच रहे हैं, यह ऐसे X हो सकता है, अभी वो आपके बारे में सोच रहे हैं, वो ब्रिज को तयार करने, try करे, एक ब्रिज तयार हो जाए, आप दोनों के ब पर्सन हो सकता है, जिसके साथ अपका फिजिकल रिलेक्शनशिप हुआ है, यह फिर ऐसा हो सकता है, यह एक completely नए पर्सन है, जो बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड है, जो ऑपसेसिव किसम का एक पर्सन मेरे को लग रहा है, और, yes, I can see a lot of obsession, यहापे sexual energy है, और मैं देख रह पर्सन का energies में देख पा रहा हूं, हो सकते हैं कि यह तीनो पर्सन आपको पाना चाते है, बट इसको यह नहीं पता है कि आप क्या ढून रहे हो, आप कुछ अलग चीज ढून रहे हो, आप एक नए चीज को ढून रहे हो, आपको डर लग रहा है, किसी को ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो, लोगों के साथ friendly तो हो, बट किसी को आप ढून नहीं पा रहे हो, यह रहा आपके energy और आपके partner आपको miss कर रहे हैं, वो भी सब के साथ flirt करने की कोशिश कर रहे थे, किसी के साथ physical intimate होने के लिए भी सोचे हैं, किसी को बुलाने की भी कोशिश किये थे, बट नही कर पाए, क्योंकि उसका energy scattered है, वो बार बार ना आपको गुसा भी करते हैं, बट आप शाहिद कुछ ऐसे manifestations कर रहे हो ना, कि वो आपको message करने में मजबूर हो जाएंगे, यहां पर बहुत ज़दा मतब मैं देख सकते हो distractions हैं, उसको लोग गलत बोल रहे हैं आपके बारे में पर फिर भी, उसको मन में, उसके मन में हैं कि आप उसको प्यार करते हो, आपके पास जो physical beauty है, जो power है, वो किसी के पास नहीं है, तो वो यह मानते हैं कि आपके पास कुछ है, जादू कुछ है, क्योंकि आप manifest कर रहे हो, वो बार बार आपके बारे में सूच रहे हैं, और मै कैसे आप चले जाते हो तो उसके लाइब बहुत बोरीं हो जाते हैं मैं देख सकते हो कि ego बहुत जादा है और ego के विज़े सी वह आपसे बात नहीं कर पाया था बट अभी उसका घुसा ठंडा हो रहा है गुसे में था कुछ ऐसा बोले थे आपने या फिर वह आपके साथ सब कुछ छोडशार के चला गया था ऐसा लग रहा था कि वह कभी भी बापस नहीं आएगा तो वह खुद हैरान हो जा रहे कि कैसे वह अभी भी आपके बारे में सोच रहे है वह ऐसा ठान लिया था कि वह कर जिंदेगी में आपके बारे में नहीं सोचेंगे और वह अभी इतन जादा पिगल जा रहे हैं न कि मत ऊचो मैं देख सकता हूँ कि यह पर बहुत तगड़ास पैशन है मतलब मेरे हाथ पे भी बहुत ज़दा हीट आ रहा है तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ वो चाहते हैं कि वो आपसे मिले आपसे फिजिकल इंटिमेट होए और यहाँ पर म सब मैं देख सकता है देखो देखो यहाँ पर यह चीज जल रहा है यह सिंप्ली देखो इसका इसका फायर देखो आप दोनों का पैशन को देखो यह जल रहा है यह आपके पास जरूर आएगा यह आ रहा है मैं देख सकते हूँ कि रिलेशन्शिप में काफी जादा दूरी हो गया था यानि कि दोनों का अलग लेवल का हो गया था chemistry लगबग आप सोच रहे थे आप move on करेंगे वो कभी भी आपके life में आने नहीं वाला है और लगबग आप hopeless हो गये थे बट वो अभी भी आपके बारे में याद कर रहे हैं physical chemistry, एक separated person देख रहा हूँ, आपसे उमड में थोरा सा बड़े है बट फिर भी आप उसको याद में कुछ नए lights लेके आये हो जब भी वो आपके बारे में सोचते हैं वो बहुत energetic feel करते हैं वो पहले प्यार को नहीं देखा था उसके life में कभी भी प्यार नहीं हुआ था वो सिर्फ एक जिस्वानी चाहत था तो इसलिए वो काफी ज़ादा और भी लोगों के साथ involved था मैं देख रहा हूँ, अभी उसका यकीन हो गया कि प्यार क्या है, unconditional प्यार क्या है आप कितना अच्छे से उसको प्यार की हो और वो आपके प्यार को ठुकरा के किसी दूसरे person के पास चले गए थे यह फिर दूसरे person के बारे में सोच रहे थे यह एक, एक बोहती खुबसूरत women हो सकते है यह फिर एक बहुती खुबसूरत men हो सकते है मैं यहां पर देख सकता हूँ having a long hair यह फिर colored hair अगर मैं बोलू कोई alphabets तो आपके person का नाम P से start हो सकता है S से start हो सकता है A से start हो सकता है आपके person के नाम I से start हो सकता है and similarly मैं यह चीज़ देख सकता हूँ कि आप दोनों के बीच में एक तगड़ा passion है हो सकता है आप लोग physically intimate हुए हो यह फिर यह तक भी में देख सकता हो कि आप बहुत जादा एक दूसरे को चाहते हो but फिर भी यहां पर ashes आप देख सकते हो side के distractions आपके relationship को बहुत control करते है हो सकता है कि आपके family में लोग नहीं चाहते है कि आप इससे मिलो यह फिर उनके family में लोग नहीं चाहते है कि वो आप से मिले तो इसलिए बहुत जादा relationship affected हो गया था सब ठीक चल रहा था आपके person के उपर कोई जादू टोना हुआ था मैं देख सकता हो कि उसके और आपके बीच में मेरे को दिख रहा है बट कोई person out of jealousy ये बोल रहे है कि आप अपने person के साथ ना मिलो तो हो सकता है ऐसा या फिर आपके person को कोई और चाहता है और वो उनके तरफ आपके person को कीच रहा है बट नहीं आपके person आप ही को प्यार करते है क्योंकि उसको ना लगता है कि कोई आपके जैसा नहीं हो सकता है और उसको ऐसा लगता है कि आप उनके लिए ही सिर्फ बने हो इस दुनिया में और कई कबार मैं देख सकते हो कि unconditional love ऐसा नहीं है कि कोई पैसा चाहिए ऐसा नहीं है कि आप उसके साथ सिर्फ पैसे के लिए मिल रहे हो, मैं देख सकते हो, यहां पर प्यासा है, प्यार है, जिस्मानी चाहत भी है, बट यह एक अलग किसम का अट्रैक्शन है, चाहे वो अंटर्टिका पर भी रहे, या फिर वो कहीं पर भी रहे, आप और वो हमेशा एक दूसरे के बारे में सोचते ही रह सा रहे हैं, इस रिलेशेंशिशिप, सब कुछ खतम हो जा रहे हैं, उतना ओर भी मतर्व आपके पास आ जाते हैं, तो में देख सकते हो, आप लोग कोई स्पेल कर रहे हो, वशी करन या फिर कोई भी मैनिफेस्टीशिंस कर रहे हो, पिंक supply कर रहे हो, रेड कलर्स के इस्तम का मौझूदगी है तो ऐसा हो सकता है कि कोई spirit आपको help करे है आप दोनों को मिलाने के लिए तो मैं देख सकते हो कि बहुत जादा रो रहे हो आप और रो रो कि आप इश्वर से अल्ला से मदद मांगने की कोशिश कर रहे हो और आपका prayers hear'd हुए है यानि की universe ने सुने है repetitive numbers देख सकते हो a different kind of sexual arges भी आपको आ सकता है vibration हो सकता है since I am your brothers please don't get me wrong मैं personal हो रहा हूं इस चीज के लिए मैं ये भी देख सकता हो कि आपको कुछ अलग चीज का तलाश है वो मैं बोल सकते हो कि आप मिलना चाहते हो intimate होना चाहते हो wild passion को experience करना चाहते हो आप चाहते हो कि आप दोनों एक बार सर्फ मिले और वो कोई negative way में नहीं ये sexual chemistry कोई negative chemistry नहीं है ये आप दोनों का प्यार है ये आप दोनों का चाहत है जो कोई भी third person ने जिस चाहत को कभी भी रोक नहीं सकता है चाहे कितना भी दुनिया कोशिश क्यों न कर ले आप दोनों मिलके ही रहेंगे क्योंकि आप दोनों destined हो मैं देख सकता हो कि third party बहुत कोशिश किये थे आपको और आपके partner को अलग करने के लिए किसी female energy का जादू टोने का मैं देख सकता हो कोई तांत्री का प्रयोगी में देख सकता हो ऐसा हो सकता है बट फिर भी आप दोनों का प्यार अभी भी अटूट है और ये कभी भी खतम नहीं होगा मैं और भी एक चीज़ देख सकता हो कि आपके partner थोड़ा सा शराब पी रहे for the first time हो सकता है या फिर out of depression में आके हो सकता है या फिर मैं देख सकता हो शराब नशा यहां पे है क्योंकि बहुत ज़दा depressed है बट आपने शायद उसको बोले हो या फिर promise करवाए हो इसलिए वो यह सब चीज़ से बाहर आ रहे है तो मैं देख सकता हो cigarette शराब यह सब चीज़ के इस्तमाल हुआ था बट वो आपको promise कुछ दिया था जया था या प्रệu क्या था उस promise को दोबारा उस promise को safe उस promise को रखने के लिए वो आपके पास वापस आएंगे मेरे खियाल से हूँ आपको कुछ बादा किया था वो आपको कुछ बादा किया था private moments ते उस private moments का बादा को वो अभी भी याद करके रखते है वो आपको धोका दिया है उसको वो आपको exploit किये है बट ये सारे चीज़ उसको अभी भी याद है मैं देख सकता हूँ कि physical chemistry में थोड़ा सा force physical intimacy में देख सकता हूँ हो सकते हूँ आपको कभी कबार force किये थे उसके बारे में भी उसको regret है मैं देख सकता हूँ कि किसी किसी के लिए उसका शादी भी तै हो गया है बट वो बहुत कोशिश कर रहे हैं ये शादी को रोकने के लिए मैं देख सकता हूँ कि family से भी लड़ है बट वो एक चीज में confused हो रहे है कि क्या सच में आप दोनों एक हो पाएंगे क्या ये society आप लोगों को एक साथ accept करेंगे बट उसके मन में अचानक एक इतिफाक हो सकता है ये coincidence हो सकता है जो भी बोलो उसके मन में एक positivity हमेशा रहता है वो हमेशा सोचते हैं कि आप दोनों के बीज में वो सब कुछ ठीक कर देंगे बट उसका career, उसका पैसा and at the same time उसके family का pressure उसका हमेशा थोड़ा सा low feel कराते है बट ये low वाला feel जो है ये temporary है, ये पासाउन हो जाएंगे आप लोगों का basic foundation है प्यार ये कोई जिस्मानी प्यार नहीं है दोनों-दोनों को बहुत प्यार किये हो काफी जादा moments रहे हैं और ये moment इतना आसानी से वो भूलने वाले नहीं है और मैं देख सकता हो कि physical intimacy में जो जो शब्द आप कहते हो जो जो चीज के बार में आप लोग discuss करते हो उसका सब कुछ उसका यार है मैं देख सकता हो कि आप diary maintain कर रहे हो या फिर कोई red और pink paint का इस्तमाल किये हो या फिर red roses को बहुत अच्छे से रख दिये हो या फिर कोई flowers exchange हुआ है या फिर chat messages को भी अब रख दिये हो मैं देख सकता हूँ love letters या फिर कोई expression या फिर soulmate का sketch बनाया हो या फिर आप कोई sketch वो बनाया है but photos ये है तो बार-बार वो photos को देखते रखते है fantasize है हो सकता है कि आप fantasize किये हो उसके बारे में और private moments भी आप अभी भी याद करते हो yes, lot of sexual energy यहां पर मैं देख सकता हूँ but मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो रोने के time पे भी वो सब memories के बारे में याद करें ये आपके loyal person है ये कभी भी आपको धोखा नहीं दे सकता है but ऐसा लगता है आपको कि आप बहुत ज़ादा शक करते हो इसको भी लगता है कि आपके आँखों के सामने ये बहुत relationship इतना बुरी तरीके से गिर गया था कि वो खुद को prove नहीं कर पाए उसका गुसा तो हमेशा ही रहता है तो वो गुसा कर बैठे और वो आपको मतलब इस relationship को बहुत बुरी तरीके से treat किया है बट वो अभी और नहीं करेंगे वो second chance के लिए आ रहे है वो second chance के लिए क्यों आ रहे है क्योंकि उसको लगता है ये उसके जिंदेगी का सबसे पहला और सबसे आखरे mistakes है इसके बाद वो कभी भी इस mistakes को नहीं दौर आएगा ये प्यार को वो एक नाम देगा ऐसा भी हो सकता है कि वो आपको पूरी तरीके से treat किया है वो आपको जूट बोला है वो third party के बारे में पूरे तरीके से चुपाए है वो उसके पास के बारे में ये universe भी जानते है और इसी बात को लेके वो आएगा मैं देख सकता हूँ कि वो अपना शादी भी तोड़े है या फिर उसका शादी तूट गया है तो इसी दिए वो बापस आ रहे है और ऐसा भी हो सकता है कि बहुत दिन बात नहीं करने के बाद वो अचानक आपको call करेगा, message करेगा क्योंकि कोई spell ये फिर भशी करन ये फिर manifestations आप कर रहे हो और communications blockages के लिए आप काम कर रहे हो अगर ऐसा कुछ कर रहे हो ये फिर basic manifestations कर रहे हो, ritual कर रहे हो ये काम हो रहा है सीधा-सीधा उसका subconscious mind पे काम हो रहे है हर बगत आपको ऐसा लगएगा कि वो आपको feel करा रहे है, touch कर रहे है आपके private parts पे, आपके body पे उसका touch लग रहा है साथ ही साथ मैं देख सकता हो कि songs जैसे कि मैं बोल सकता हो आप लोगों को romantic songs नहीं, spiritual, sufi type के songs वो सुन रहे है और वो ये बोल रहे है कि आपको वो सच्चा महबद किये है हाँ, उसको पता है कि आप बहुत immature हो तो इसलिए उसका और आपके बीच में कुछ नहीं जमा उस time पे, वो ready नहीं था बट वो और दोबारा ऐसा mistakes नहीं करेगा वो थोड़ा सा different किसम के music सुन रहे है सूफी soft style के music सुन रहे है जो बन्दा बहुत high qualities मतला fast गाना सुनता है वो काफी different तरीके से गाना सुन रहे है लाइक को lead करे है उसको सारे friends जो बहुत पसंदे अभी उसको ये सारे चीज एकदम अच्छा नहीं लग रहे है उसको थोड़ा सा सुकून चाहिए बट उसको सुकून नहीं मिल रहे है उसको ऐसा लग रहे है कि उसको आपके पास जाना है और उसको आपसे बात करना है उसको लग रहे है कि भले ही वो उतना irritate हो जाते थे, भले ही वो खराब बात करते थे, भले ही वो आपको ignore करते थे, बट फिर भी उस चीज में उसको बहुत ज़ादा मज़ा आता था, उस चीज में उसको बहुत ज़ादा सुकून मिलता था, बट अभी उसके life में सुकून नहीं है, जो person के पास जो जाना चाता था, वो person उसको reject करके चला गया है, जो friends लोग एक time पर उसको बहुत अच्छा लगता था, अभी उसमें उसका कोई interest नहीं है, जो जो चीज उसको अच्छा लगता था, अभी उसके कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, तो यह change हो जा रहे, और साथी साथ, ऐसा हो सकता है, कि recently break up हुआ है, ऐसे person अपने soulmate को ढून रहे, बहुत जादा ढून रहे, और आप भी ऐसे single हो, और ढून रहे हो कोई नहीं परसंग के साथ, तो दो soulmate एक हो रहे हैं, after a karmic baggage, तो अगर आप single हो, break up के बाद, और चाते हो कि कोई परसंग आपके पास आये, तो मैं देख सकता हूँ, यह person compassionate है, यह person Virgo, यह person Taurus, at the same time Scorpio, at the same time Cancer, and Aedes और Sagittarius हो सकता है, और ऐसे person जो आपको passionately प्यार करे, जो person spiritual हो, जो person आपको कुछ नए चीज सिखा है, जो person आपको family की तरह ट्रीट करे, और जो person आपको pamperment करे, तो मैं देख सकता हूँ, और कोई fire sign, air sign आ रहा है, air sign के लिए मैं बोच सकता हूँ, Gemini हो सकता है, कि आपके like में आए, मैं देख सकता हूँ, कोई actor, कोई dancer, कोई social influencer, यह फिर spiritual person, हो सकता है, ऐसे भी person, जो NGOs में काम करते है, जो old age home, यानि के old age people के साथ काम करते है, जो काफी compassionate है, और उमर में थोड़ा बड़े है आपसे, ऐसे कोई person आ रहे है, अगर आप लोग कोई separated person से deal किये हो, हो सकता है, वो person separated है, बट फिर भी वो आपके लिए आ रहे है, और वो आपको प्यार भी करेंगे, और वो आपको यह एहसास दिलाएंगे, कि जो चीज उसके life में हुआ, उसके साथ हुआ, वो चीज आपके साथ ना हो, तो हो सकता है, एक strict mentor हो, या फिर हो सकता है, एक ऐसा sensitive person, जो आपको as a father, as a mother, अगर लड़की हुआ as a mother, अगर लड़का हुआ तो as a father, आपको treat कराएगा, and last बात, अगर आप separated person के साथ deal करेंगे, जो divorce phase में है, और आप चाते हो कि उसका divorce हो जाए, और आप भी divorce से निकल पाओ, तो यहाँ पर साफ साफ बात है, कि दोनों ही divorce के बाद, मतब divorce बहुत जल्दी होगा, और आप और वो दोनों बहुत जल्दी मिलोगे, यहाँ पर मैं देख सकता हो कि दो कार्मिक baggage खतम होने के बाद, एक soulmate में आप लोग बदल जा रहे हो, तो अगर recently कोई person के साथ मिले हो, जिसका एक बच्चा हो, specially एक लड़की हो जिसका, और वो person आपके लाइक में आ सकता है, क्योंकि वो और आप destined हो सकते हो, और ऐसा भी हो सकता है, कि एक ऐसा female जिसका एक लड़का हो, और आप एक single male हो, तो यह हो सकता है, दोनु ही अगर separated हो, तो as a person आप लोग heaven sent हो, इस reading में बोल सकता हो, past life connections के लिए आप deal करें, इसलिए इतना जादा emotional baggages लेके चलते हो, इसलिए इतना जादा जगडा होता है, बट यह जो भी problem था, यह खतम हो गया, अभी आप लोग मिलोगे, बहुत जल्दी reconciliations होने वाला है, बहुत ही जल्दी, मैं यह भी देख सकता हूँ, reconciliations होने के बाद, आप लोग कहीं पे जाओगे, physically intimate होंगे, और sexual chemistry और भी बरेगा, और वो आपको compliment करेंगे, अगर आप लोग already gym join किये हो, या फिर अपने physical beauty के उपर, बहुत ज़दा focus कर रहे हो, तो आप लोग बहुत सही कर रहे हो, अगर आप लोग कुई भी spell या फिर manifestations कर रहे हो, या फिर crystal therapy ले रहे हो, या फिर sound therapy ले रहे हो, यह काम आ रहा है आपके लिए, congratulations, ऐसे ही manifest करते रहे है, और इसी के साथ इस reading को खतम करता हूँ, चलता हूँ, इस वीडियो से, and bye bye, take care all of you, om cream, dakshina kali ke nama, आप लोग prayer कीजिए, और इस fire को अच्छे से claim कीजिए, अगर subscribe नहीं कियो चैनल को, subscribe कर लीजिए, मैं healing energy saints कर रहा हूँ, यह जो flame है, यह twin flame है, यह twin flame आपके like में, आपके love life को और भी जादा अच्छा करें, बहतर करें, खतम करता हूँ, वीडियो पर इसी time पर, om cream, dakshina kali ke nama, please, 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 अगर वीडियो अच्छा लगा, तो subscribe कर लीजिए, मेरे चैनल को, bye bye, take care all the very best,